हेलो गाइज, आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज अपन सॉल्व करने वाले हैं राजस्थान GK के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है। एग्रीकल्चर सुपरवाइजर ले लो या फिर अन्य एग्जामों में जिनमें आपकी new GK पूछी जाएगी, उन सभी एग्जामों में आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो नवीनतम जो जिले हैं उनसे संबंधित आज अपन क्वेश्चन है वो सॉल्व करने वाले हैं। सबसे पहले नंबर पर आज अपना यहाँ पे क्वेश्चन है, नवीनतम जिला अनूपगढ़ किस जिले से अलग होकर बनाया गया है। पहला अपना क्वेश्चन है, आपको बताना है कि नवीनतम जिला जो अनूपगढ़ बनाया गया है वो किस जिले से अलग होकर बना है, गंगानगर से, हनुमानगढ़ से, चूरू या फिर सीकर। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा। तो इसका यहाँ पे राइट आंसर होगा गंगानगर, यानी ए वाला ऑप्शन यहाँ पे राइट होगा। जो अनूपगढ़ है वो गंगानगर से अलग होके बना है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है, अनूपगढ़ किस नदी के किनारे बसा है। आपको बताना है अनूपगढ़ जो नया जिला बना है वो किस नदी के किनारे बसा है, घग्गर, कातली, साबी या फिर नर्मदा। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा। तो इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा घग्गर। जो अनूपगढ़ जिला है वो घग्गर नदी के किनारे बसा है, यानी ए नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट होगा। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे एक क्वेश्चन है, सबसे छोटा संभाग कौन सा है। इनमें से आपको बताना है कि सबसे छोटा संभाग कौन सा है, पाली, बांसवाड़ा, उदयपुर और सीकर। तो बताइए देखिए इनमें से यहाँ पे कुछ संभागों के नाम दे रखे हैं, इनमें से सबसे छोटा संभाग आपको बताना है कौन सा सबसे छोटा संभाग है। तो यहाँ पे राइट आंसर की बात करें तो बांसवाड़ा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, बांसवाड़ा सबसे छोटा संभाग है। नेक्स्ट यहाँ पे अपने पास क्वेश्चन है फोर्थ नंबर पे, केसरी सिंह बारहठ का जन्म किस जिले में हुआ था। आपको बताना है केसरी सिंह बारहठ है उनका जन्म किस जिले में हुआ था, देवखेड़ा शाहपुरा में, देवखेड़ा भीलवाड़ा में, मोल्यासी सीकर में और समदड़ी बालोतरा में। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा, केसरी सिंह बारहठ का जन्म है वो कहाँ हुआ था, तो ये आपको ध्यान रखना है देवखेड़ा शाहपुरा जिले में ही इनका जन्म हुआ था केसरी सिंह बारहठ का। यहाँ पे देखिए ए नंबर का ऑप्शन है, फर्स्ट नंबर का ये राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे एक क्वेश्चन है, विराट नगर किस जिले के अंतर्गत आता है। आपको बताना है कि जो विराट नगर है ये किस जिले के अंतर्गत आता है। ऑप्शन अपने पास जयपुर, कोटपुतली, अलवर और प्रतापगढ़। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा। तो आपकी विराट नगर है किस जिले के अंतर्गत आता है, विराट नगर है कोटपुतली जिले के अंतर्गत आता है, यानी बी नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। तो ये आपको ध्यान रखना है विराट नगर किस जिले के अंतर्गत आता है, कोटपुतली जिले के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है जो कि छठे नंबर पे है, आप देख सकते हैं, राज्य का सबसे छोटा जिला कौन सा है। इनमें से आपको बताना है कि राज्य का सबसे छोटा जिला कौन सा है। ऑप्शन है अलवर, धौलपुर, भरतपुर और दूदू। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा, राज्य का सबसे छोटा जिला कौन सा है, दूदू यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, डी नंबर का ऑप्शन। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी तहसील अनूपगढ़ में शामिल नहीं है। इनमें से आपको बताना है कि कौन सी तहसील है जो अनूपगढ़ में शामिल नहीं है। छत्तरगढ़, रावला, रायसिंह नगर और सिणधरी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? कौन सी तहसील है जो अनूपगढ़ में शामिल नहीं है? सिणधरी जो तहसील है ये अनूपगढ़ में शामिल नहीं है। यहाँ पे the number का ऑप्शन राइट हो जाएगा। सिणधरी है ये कौन से जिले में आती है? तो बालोतरा जिले में शामिल है सिणधरी जो तहसील है ये। तो ये आपको ध्यान रखना है। छतरगढ़ हो गया, रावला हो गया, रायसिंह नगर हो गया, ये सब तो अनूपगढ़ जिले में आते हैं, लेकिन जो सिणधरी तहसील है ये बालोतरा जिले में आती है। तो the number का ऑप्शन यहाँ पे राइट। यहाँ पे एक क्वेश्चन है आठवें नंबर पे, पंचपदरा किस जिले में है? आपको बताना है कि जो पंचपदरा है ये किस जिले में है? बाड़मेर में है, जालोर में, जोधपुर या फिर बालोतरा। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा। पंचपदरा किस जिले में है? ये बालोतरा जिले में है। The number का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा, आपको ध्यान रखना है। पंचपदरा किस जिले में है? बालोतरा जिले में। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, राजस्थान के कितने जिले पाकिस्तान की सीमा को स्पर्श करते हैं? आपको बताना है कि राजस्थान के कितने जिले हैं जो पाकिस्तान की सीमा को स्पर्श करते हैं। ऑप्शन है चार, छः, आठ, पाँच। तो अब बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा। कितने जिले हैं जो पाकिस्तान की सीमा को स्पर्श करते हैं? तो इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा पाँच जिले। The number का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। राजस्थान के पाँच जिले हैं जो कि पाकिस्तान की सीमा को स्पर्श करते हैं। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है दसवें नंबर पे, पाकिस्तान की सीमा को स्पर्श करने वाला नवीनतम जिला कौन सा है वो आपको बताना है। ऑप्शन अपने पास गंगानगर, अनूपगढ़, सांचौर और बालोतरा। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा। कौन सा नवीनतम जिला है जो कि पाकिस्तान की सीमा को स्पर्श करता है? तो इसके राइट आंसर की बात करें तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अनूपगढ़ जो नवीनतम जिला बना है ये पाकिस्तान की सीमा को स्पर्श करने वाला है। तो ये आपको ध्यान रखना है। बी नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट होगा। अनूपगढ़ है पाकिस्तान की सीमा को स्पर्श करने वाला नवीनतम जिला है। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे एक क्वेश्चन है, गणेश्वर सभ्यता किस जिले में स्थित है? क्या बताना है आपको? आपको बताना है कि जो गणेश्वर सभ्यता है ये किस जिले में स्थित है? नीम का थाना में, सीकर में, कोटपुतली में और खैरथल में। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या होगा। जो गणेश्वर सभ्यता है ये किस जिले में स्थित है? तो ये आपको ध्यान रखना है, नीम का थाना जिले में स्थित है। एन नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। गणेश्वर सभ्यता किस जिले में स्थित है? नीम का थाना जिले में स्थित है। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है बारह नंबर पे, चूरू किस संभाग में शामिल है? आपको बताना है चूरू किस संभाग में शामिल है? सीकर, बीकानेर, प्रतापगढ़ और पाली। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा। चूरू है वो किस संभाग में शामिल है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चूरू है सीकर संभाग में शामिल है। ए नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा, आपको ध्यान रखना है। चूरू किस संभाग में शामिल है? चूरू सीकर संभाग में शामिल है। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है, नवीनतम जिला कोटपुतली में तहसील व उपखंड कितने हैं? आपको बताना है कि नवीनतम जिला है जो कोटपुतली, उसमें कितनी तहसीलें हैं और कितने उपखंड है। यहाँ पे देखिए ऑप्शन अपने पास दे रखा है, नौ तहसील और सात उपखंड, आठ तहसील और सात उपखंड, सात तहसील और सात उपखंड, नौ तहसील और आठ उपखंड। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा। जो कोटपुतली है उसमें कितनी तहसील और कितने उपखंड है? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होगा। राइट आंसर की बात करें तो इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा, आठ तो तहसील है और सात क्या है, उपखंड है। बी नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। आपको ध्यान रखना है कोटपुतली में आठ तो तहसीलें हैं और सात क्या है, सात उपखंड है। तो यहाँ पे बी नंबर का ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, इतिहास प्रसिद्ध सिवाना दुर्ग वर्तमान में किस जिले में है? आपको बताना है कि जो सिवाना का दुर्ग है ये किस जिले में है, बाड़मेर में, सांचौर में, बालोतरा में या फिर जालोर में। तो बताइए देखिए किस जिले में स्थित है जो सिवाना का दुर्ग है ये। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा बालोतरा। बालोतरा जो जिला है उसमें इतिहास प्रसिद्ध सिवाना दुर्ग आता है। तो यहाँ पे सौ नंबर का ऑप्शन राइट हो जाएगा। पंद्रह नंबर पे अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है, डीडवाना कुचामन जिले का स्थापना दिवस कब मनाया गया था, ये आपको बताना है। क्या बताना है? डीडवाना कुचामन जो जिला है इसका स्थापना दिवस कब मनाया जाता है, ये आपको बताना है। सात अगस्त दो हज़ार तेईस को, आठ अगस्त दो हज़ार उन्नीस को, सात अगस्त दो हज़ार तेईस को और दस अगस्त दो हज़ार को। तो बताइए देखिए डीडवाना कुचामन जो जिला है इसका स्थापना दिवस है वो कब मनाया गया था। तो राइट आंसर की बात करें तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा, सात अगस्त दो हज़ार तेईस को इसका स्थापना दिवस मनाया गया था। कब मनाया गया था? डीडवाना जो कुचामन जिला है इसका स्थापना दिवस कब मनाया गया था? सात अगस्त 2023 को। ए नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा, आपको ध्यान रखना है। सात अगस्त 2023 को डीडवाना कुचामन जिले का स्थापना दिवस मनाया गया था। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे एक क्वेश्चन है, जैन विश्व भारती संस्थान कहाँ पर है, ये आपको बताना है। क्या बताना है? जैन विश्व भारती जो संस्थान है ये कहाँ पर है? ऑप्शन है लाडनू नागौर, लाडनू डीडवाना, समदड़ी अजमेर और सीकर में। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा। जैन विश्व भारती संस्थान है ये कहाँ पे है, तो ये आपको ध्यान रखना है लाडनू डीडवाना में है। ब नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट होगा। क्या है? जैन विश्व भारती संस्थान कहाँ पे है? लाडनू डीडवाना में है। ब नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे छोटा जिला कौन सा है, तो ये सबको पता होगा दूदू है। ए नंबर का ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे छोटा जिला कौन सा है? दूदू है। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है, सबसे बड़ा जिला कौन सा है, आपको बताना है क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे बड़ा जिला कौन सा है, बाड़मेर, बालोतरा, जैसलमेर और अलवर। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर है वो क्या होगा, तो इसका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा जैसलमेर। क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे बड़ा जिला कौन सा है? जैसलमेर। जबकि सबसे छोटा कौन सा जिला है, तो सबसे छोटा दूदू हो गया और सबसे बड़ा जिला कौन सा है क्षेत्रफल के हिसाब से? जैसलमेर है। तो यहाँ पे सौ नंबर का ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, ऐसे जिले जिनका केवल एक ही पड़ोसी जिला है वो कौन से है, ये आपको बताना है। जयपुर, जोधपुर, अलवर ए और ब दोनों। तो बताइए देखिए ऐसे कौन से जिला है जिनका केवल एक ही पड़ोसी जिला है, तो यहाँ पे राइट आंसर की बात करें तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा जयपुर और जोधपुर ऐसे जिले हैं जिनके केवल एक एक ही पड़ोसी जिले हैं। तो यहाँ पे द नंबर का ऑप्शन राइट हो जाएगा, जयपुर और जोधपुर दोनों ऐसे जिले हैं जिनके केवल एक एक पड़ोसी जिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन है, वर्तमान में कुल संभाग है, आपको बताना है वर्तमान में राजस्थान में कुल कितने संभाग है, सात, दस, बारह, पंद्रह। तो राइट आंसर की बात करें तो सबको पता होगा वर्तमान में दस संभाग है। कितने? वर्तमान में अपने राजस्थान में दस संभाग है। कितने संभाग है टोटल? दस। तो यहाँ पे ब नंबर का ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट अपने पास यहाँ पे क्वेश्चन है, नए संभाग कौन से बनाए गए हैं वो आपको बताना है। क्या बताना है? इक्कीसवें नंबर पे अपने पास क्वेश्चन है कि नए संभाग कौन से बनाए गए हैं वो आपको बताना है। ऑप्शन अपने पास यहाँ पे दे रखा है सीकर बांसवाड़ा पाली, भरतपुर जयपुर कोटा, जयपुर जोधपुर बीकानेर और सभी। तो बताइए देखिए इसका यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा, नए संभाग कौन से बनाए गए हैं, तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है नए संभाग बनाए गए हैं सीकर बांसवाड़ा पाली, तीन ये नए संभाग बनाए गए हैं, इस कारण अब टोटल संभाग दस हो गए। तो यहाँ पे ए नंबर का ऑप्शन राइट हो जाएगा, सीकर बांसवाड़ा और पाली है, ये तीनों क्या है, ये नए संभाग अभी बनाए गए हैं। आज के अपने ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गए, बाकी आप ये पीडीएफ लेना चाहे तो ले लीजिएगा, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। बाकी फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।